नमस्कार सुबह की खबरों में स्वागत है आपका तब केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी के सामने चले लाद घूसे वैक्सीन देने का ऐसा बदला ले रहा बांगलादेश कश्मीर पर मोधी के साथ सर्वदलिय बैठक में क्या होगा खास न्यूजिलेंट बना ICC वर्ड टे के परसनल सिक्योरिटी ओफिसर यानि की पीएसो और कुलू एसपी के बीच जम कर बवाल हुआ इस औरान दोनों अफसरों के बीच लाद घूसे तक चले वो भी केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी के सामने बताया जा रहा है कि जब गटकरी और मुख्यमंत्री का काफिला मन नाली की ओर निकला तो भूंतर एरपोर्ट के बाहर फोरलेन प्रभावित किसानों ने उन्हें रोक दिया इसी बात को लेकर सीम के सिक्योरिटी ओफिसर और कुलू एसपी के बीच जड़ाप हो गई एसपी गौरफ सिंग ने पीएसओ बलवन सिंग को पहले थपड मारा इसके बाद बलवन सिंग ने भी एसपी को लाट से दो तीन बार मारा केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी के स्वागत के लिए मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर भूंतर हवाई अड़े पहुँचे थे उनकी मांगे नहीं सुन रही उन्हें काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है इस पर गटकरी ने सीएम को जल से जल उनकी मांगों पर घौर करने के निर्देश दिये बांगलादेश की नदियों में हिलसा मचली पाई जाती है जिसे भारत पे बहुत पसंद किया जाता है बांगलादेश से ही हिलसा मचलीयों का आयात किया जाता है लेकिन पिछले कुछ वक्त से बांगलादेश ने हिलसा के निर्यात को कम कर दिया है माना जा रहा है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि भारत की ओर से कोरोना वैक्सीन के निरियात पर रोक लगा दी गई भारत सरकार ने कोरोना वैक्सीन के निरियात पर रोक लगा दी ऐसे में कायास लगाए जा रहे हैं कि इसी वज़े से नाराज होकर बांगलदेश सरकार ने भी हिलसा मचली के निर्याद को सीमित कर दिया विदेश मंत्राले के मताबिक भारत ने बांगलदेश को एक करोड से जादा वैक्सीन भेजी थी लेकिन पिछले साल जमाई शौष्टी के मौके पर बांगलदेश की शेख हसीना सरकार ने दोटन हिलसा मचली को निर्याद करने की स्पेशल परमिशन दी हिलसा मचली बांगलदेश में पदमा नदी में पाई जाती है प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी 24 जून यानि की आज कश्मीर के नेताओं से मुलाकात करने वाले हैं इसमें कश्मीर के भविशपर चर्चा होनी है ना नुकुर के बाद कश्मीर के राजनेक दलों के संगठन पीपल्स अलाइंस पर गुपकार डेकलरेशन ने प्रधान मंतरी से मुलाकात को लेकर नरम रुख दिखाया है पांच अगस 2019 को केंडर ने जमो कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को खत्म कर राज़कों दो केंडर शासित प्रदेशों जमो कश्मीर और लद्दाक में बाट दिया था इसके बाद से ही राजनेती का हालात अस्थर हो गए थे जातर बढ़नेता नजर बन थे अब मोदी के मुराकात को केंडर की ओर से जमो कश्मीर में जमूरियत कायम करने के लिए सभी दलों से बात करने की कोशिश के तोर पर देखा जा रहा है लेकिन सभी के मन में सवाल ये है कि प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी के एजेंडे में आखिर होगा क्या इस अमंद में कुछ ठोस नहीं है पर कयास लगाए जा रहे हैं कि बातचीत कश्मीर के भविश्या पर होगी पांच अगर्स 2019 के बाद राज्य में जो कुछ भी हुआ उससे राजनितिक अइस्थरिता का माहूल है आर्टिकल 370 खत्म करने और जम्मु कश्मीर री ओर्गनाईजेशन एक्ट को लेकर गतिरोध बना हुआ है इसके अलावा बहुत से मुद्व पर बात होने की संभावना है कुछ लोग कह रहे हैं कि जम्मु कश्मीर को फिर से राज्य का दर्जा देने पर भी बात हो सकती है और नैशनल कॉन्फरेंस के चीफ फारूख अब्दुल्ला समेट को छेत्रिय नेताओं ने साफ किया है कि बैठक में किस बात को लेकर चर्चा होनी है इसका उन्हें कोई आइडिया नहीं है हाला कि अधिकारियों का कहना है कि ये मीटिंग राज्य में पॉलिटिकल प्रोसेस को मजबूत करेगी विदान सबस चुनावों की संभावना भी टटोली जाएगी इस समय जम्मु कश्मीर में परिसीमन प्रक्रिया चल रही है इसे पूरा करने में सभी राज्य नितिक दलों की भागिदारी की कोशिश होगी छेत्रिय पार्टियों के सही होग के बिना इसमें दिक्कत आ सकती है आपको बता दें कि 8 राज्य नितिक दलों के 14 निताओं को बैठक में बुलाया गया है न्यूजिलंड टीम आइसीसी वर्ट टेस्ट चैंपियर बन गई इसने साउथ हाम्चन में केले गए फाइनल में टीम इंडिया को 8 विकेट से शिकस दी कानवे साल के इतिहास में न्यूजिलंड टीम ने पहली बार कोई आइसीसी वर्ट कप जीता है कीवी टीम ने 10 जनवरी 1930 को अपना पहला मैच इंगलेंड के खिला था तबसे कोई वर्ट कप नहीं जीत सकी थी वहीं आइसीसी ने पहली बार वर्ट टेस्ट चैंपियंशिप यानि की टेस्ट कफ वर्ट कफ टोर्नमेंट चुरू किया इस पहली पारी में 5 और दूसरी पारी में 7 विकेट लेने वाले काईल जैमिसन को प्लेयर आप दे मैच चुना गया साथी न्यूजिलेंड ने दूसरी बार किसी ICC टोर्नमेंट के फाइनल में भारतिय टीम को शिकास दी इसे पहले 2000 के चैंपियन स्टोफी वन डे फॉमैट के फाइनल में भारत को चार विकेट से हराया था टेस्ट चैंपियन न्यूजिलेंड को 16 लाग डॉलर यानि की 11.71 करोड की इनामी राशी मिलेगी वही फाइनल में हरने वाली टीम इडिया को 5.85 करोड रुपे मिलेंगे अमेरिका की मौचूदा राश्पती जो बाइटन के बेटे हंटर बाइटन ने साल 2018 में एक कॉल गर्ल के साथ होटेल में रात बिताई थी और शायद अनजाने में इसकी कीमत उनके पिता को चुकानी पड़ी थी इस बात का दावा अमेरिकी अखबार न्यू यॉयॉक पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में किया है न्यू यॉयॉक पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक 2018 में हॉलिवुट के चेटो मर्मोंट होटेल में एक कॉल गर्ल के साथ बिताई रातों के लिए अनजाने में हंटर ने अपने पिता के अकाउंट से ही पेमेंच कर दिया हंटर बाइडन के लैपटॉप में कई मेसेज़ेस, तस्वीरें, वित्य लेंदेन की जानकारी मिली है रिपोर्ट के मुताबिक इस लैपटॉप को हंटर बाइडन एक डाइरी की तरह इस्तमाल करते थे उस लैपटॉप में हंटर बाइडन के इमेल, बाचीत, वित्य रिकॉर्ड, खुद की सेलफी तस्वीर थी एक साल बाइडन ने उस लैपटॉप को मरमत के लिए दुकार में दिया था जिसके बाद वो उसे भूल गए थे रिपॉट के मुताबिक साल 2018 के मई के महिने में जो बाइडन के बेटे हंटर बाइडन ने एक यात्रा के दौरान कॉल गर्ल के साथ होटेल में समय बिताया था अब सवार उठ रहे हैं कि आखिर किस स्थिती में हंटर बाइडन और उनके पिता जो बाइडन का वित्तिय लेंदे निक दूसरे उसे घुल गया पुल 25,000 डॉलर यानि की करीबन 18,000,000 रुपय का पेमेंट किया गया जो मैसेज के स्क्रीन शॉट लैप्टॉप से नियू यॉयॉक पोस्ट को मिले उसके मताबिक हंटर रूसी महिरा को अपना नाम रॉब बताते हैं मैसेज में लिखा है हाई मेरा नाम रॉब है मैं चैटो मार्मोन में रह रहा हूँ क्या तुम अभी उपलब्द हो लेकिन जब कॉल गल को पेमेंट करने का मौका आया तो उस वक्त हंटर बाइडन का क्रेडिट कार्ट काम नहीं किया उसे पैसे भेजने की एप के जरीए भी कोशिश की गई लेकिन कार्ट फिर से काम नहीं किया गया सुबह तक ये दिक्कत उनके साथ बनी रही और उनके कार्ट से किया गया पेमेंट सफल नहीं हो पाया नियू यॉर्क पोस्ट के मताबिक लैपटॉप से प्राप्त रसीदों के मताबिक आठ हजार डॉलर फिर दो हजार डॉलर का एक और ट्रांसिशन किया गया फिर करीब ग्यारा बजे सुबह 3,500 डॉलर फिर 8,000 डॉलर और 3,500 डॉलर के अलग अलग पेमेंट लैपटॉप के जरीए किये गए कुल मिलाकर 25,000 डॉलर एक घंटे से भी कम समय में ट्रांसिफर किये गए